ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज में इन तीन मामलों पर गौर करेगी टीम इंडिया, विश्व कप से पहले होगा अहम। भारतीय टीम के प्रमुख बल्लेबाज रोहित शर्मा, विराट कोहली के अलावा मुख्य स्पिनर कुलदीप यादव और ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या को पहले दो मैचों में आराम दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज के दौरान भारत के पास कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर ध्यान केंद्रित करने का अवसर होगा। यह तीन मैच पाँच अक्टूबर से शुरू होने वाले क्रिकेट विश्व कप से पहले टीम की तैयारियों को अमली जामा पहनाने का मौका होगा। विश्व कप से पहले मुख्य कोच राहुल द्रविड़ के पास बेंच स्ट्रेंथ को परखने का यह अंतिम मौका होगा। भारतीय क्रिकेट टीम विश्व कप 2023 के लिए खुद को अच्छी तरह से तैयार करने के लिए वनडे सीरीज के अच्छे तरीके से उपयोग करने की कोशिश करेगी। यहाँ तीन मामले बताए गए हैं जिन पर भारतीय टीम को ऑस्ट्रेलिया वनडे सीरीज के दौरान ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है। रिकॉर्ड आठवां एशिया कप खिताब जीतने के बाद ऑस्ट्रेलिया सीरीज में प्रवेश करने वाली भारतीय क्रिकेट टीम जीत की लय को जारी रखने के इरादे से उतरेगी। रोहित शर्मा की अगुवाई वाली टीम एशिया कप 2023 में केवल एक मैच हारी थी। उसका लक्ष्य ऑस्ट्रेलिया को सीरीज में क्लीन स्वीप कर इस फॉर्म को क्रिकेट विश्व कप तक ले जाने का होगा, जो इंडिया टीम का अगला टूर्नामेंट है। साथ ही द्रविड़ एशिया कप के दौरान बेंच पर बैठने वाले खिलाड़ियों के फॉर्म का भी आंकलन कर पाएंगे। सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, मोहम्मद शमी जैसे खिलाड़ियों की फॉर्म का पता चल पाएगा। साथ ही रविचंद्र अश्विन, वॉशिंगटन सुंदर की भी परख होगी। ऐसा माना जा रहा है अश्विन चोटिल अक्षर पटेल की जगह विश्व कप की टीम में शामिल हो सकते हैं। यह देखते हुए कि क्रिकेट विश्व कप अक्टूबर नवंबर के दौरान में होगा, उस टूर्नामेंट में ओस महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। भारत के लिए विपरीत स्थितियों में खुद को परखने का अच्छा मौका होगा। ऐसे हालात में बल्लेबाजी करना आसान हो जाता है, लेकिन ओस से स्कोर का बचाव करने वाली टीमों के लिए मुश्किल खड़ी हो जाती है। इसी के साथ फिट हो चुके श्रेयस अय्यर के प्रदर्शन पर सभी की निगाहें होंगी। उनकी बैटिंग सभी के रडार पर रहेगी। श्रेयस अय्यर को साबित करना होगा कि वे विश्व कप के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लें और लाइक के बटन पर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि हम इस चैनल पर क्रिकेट से जुड़ी अपडेट लगातार लाते रहते हैं।